Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra किसी भी हाल में ना उनके लिए शुभ है और ना ही party के लिए और ना ही Indi Alliance के लिए। जब Rahul Gandhi ने Bharat Jodo Nyay Yatra निकालनी शुरू की तो कांग्रेस के दिग्गज नेता Milind Deora party छोड़कर चले गए। फिर असम पहुंचे Rahul तो अपने ऊपर FIR करा बैठे और जब Bihar पहुंचने वाले थे तो Nitish Kumar ने Indi Alliance को झटका दे दिया। Rahul ने एक समय में PM Modi को पनौती कहा था, लेकिन ऊपर जिन घटनाओं का जिक्र हमने किया है उसके बाद आप ही अंदाजा लगा सकते हैं कि PM Modi पनौती कैसे हुए। PM Modi के लिए लगातार अच्छी खबर आ रही है। Bihar में भी एनडीए की सरकार बन गई, लेकिन Rahul Gandhi के लिए हर तरफ से बुरी खबर आ रही है और कांग्रेस और Rahul Gandhi को लेकर जो खुलासे हो रहे हैं उससे सब हैरान है। एक बार फिर Rahul की यात्रा को लेकर ऐसी खबर आई है जिसे जानकर आप चौंक जाएंगे। क्या है वो खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल लोकसभा चुनाव से पहले Rahul Gandhi यात्रा निकाल रहे हैं। Rahul Gandhi यात्रा के जरिए भारत जोड़ने की बात कर रहे हैं, लेकिन वो बात अलग है कि कांग्रेस के नेता party छोड़कर भाग रहे हैं और Indi Alliance भी टूट गया है। लेकिन अब Rahul की यात्रा को लेकर असम के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma ने कहा है कि वो जल्द ही कांग्रेस नेता Rahul Gandhi की Body Double की जानकारी साझा करेंगे। इससे पहले उन्होंने आरोप लगाया था कि Rahul Gandhi ने असम में अपनी Bharat Jodo Nyay Yatra के दौरान एक Body Double का इस्तेमाल किया था जो बस में बैठा रहता था। सीएम Himanta Biswa Sarma ने एक कार्यक्रम में कहा था कि मैं सिर्फ बोलता नहीं हूं, मैं कुछ ही दिनों में Body Double का नाम पता सब सामने लाऊंगा, बस कुछ दिन इंतजार कीजिए। उन्होंने कहा कि वो दो दिन के लिए डिब्रूगढ़ जा रहे हैं और वापस गुवाहाटी आकर Rahul Gandhi के Body Double के विषय में जानकारी देंगे। इससे पहले सीएम शर्मा ने 25 जनवरी 2024 को आरोप लगाया था कि Rahul Gandhi अपनी Bharat Jodo Nyay Yatra में एक Body Double को लेकर चल रहे हैं, जिसकी हुलिया और पहचान उनके जैसा है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा था, जो व्यक्ति बस में सबसे आगे बैठा है और लोगों की ओर देख रहा है वो शायद Rahul Gandhi नहीं है। बस के अंदर आठ लोगों के बैठने की एक कमरा है, Rahul Gandhi उसमें बैठते हैं। मोबाइल में एक ट्वीट दिखाते हुए उन्होंने कहा कि जो सामने बैठा है वो Rahul Gandhi नहीं है, वो दूर से Rahul Gandhi लगता है। मैंने ये देखा नहीं है, पर आप ट्वीट देख लीजिए। मुझे कांग्रेस के लोगों ने बताया है कि बस के अंदर आठ लोगों के बैठने का बहुत ज्यादा स्पेस है, ज्यादातर समय वो वहीं बैठते हैं, तो बस के सामने कौन रहता है। तो देखा आपने कैसे सीएम शर्मा ने चौंकाने वाले दावे किए हैं। अब कांग्रेस को इस यात्रा से कैसे फायदा हो रहा है ये समझ से परे है। जब से Rahul Gandhi ने यात्रा शुरू की है, BJP और मजबूत हुई है। कांग्रेस के नेता तो BJP और एनडीए का दामन थाम ही रहे हैं और अब इंडी गठबंधन की Bihar में सरकार ही गिर गई है और राज्य में एनडीए की सरकार बन गई है। ऐसे में Rahul Gandhi किसके लिए यात्रा कर रहे हैं, ये बड़ा सवाल है। Bureau report, OMH News.